नमस्कार, इस वीडियो में चर्चा का विषय होगा MHD 2 का टॉपिक महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना तथा प्रतीक योजना एवं सुमित्रानंदन पंत की काव्यगत विशेषताएं। आवश्यक बिंदुओं को देखते हुए हम इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे। पहले बात करेंगे महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना की, उसके बाद महादेवी वर्मा की काव्य में प्रतीक योजना की, फिर सुमित्रानंदन पंत की काव्य प्रवृत्तियां या काव्य विशेषताएं देखेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना, इसमें हमें वेदना भाव पहली प्रवृत्ति मिलती है। महादेवी वर्मा की कविता में दुख और करुणा का भाव प्रधान है। वेदना के विभिन्न रूपों की उपस्थिति उनके काव्य में हमें देखने को मिलती है। यह उनके काव्य का विशेष गुण है। वेदना उनके काव्य में विशेष तौर पर अपने को देखने को मिलती है। जैसे हम देखते हैं कि मैं नीर भरी दुख की बदली, समूचा समाजवादी काव्य ही व्यक्तित्ववाद के से प्रभावित रहा है। लेकिन हम महादेवी वर्मा के अंदर आत्मा अभिव्यक्ति ज़्यादा देखते हैं, ठीक है, हालांकि सब में रही है किंतु इसमें इनमें भी है। और इनका जो है, जो वेदना है वो इनकी एक विराट शक्ति से इनका विछोह की वेदना है, उसको यहाँ पे महादेवी वर्मा व्यक्त करती हैं। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार उनके जीवन में जो एकाकीपन था वह किसी अभाव की देन था। पीड़ा का साम्राज्य ही उनके काव्य संसार की सौगात है। जैसे वे लिखती हैं, साम्राज्य मुझे दे डाला उस चितवन ने पीड़ा का। सो विफल प्रेम का यह रुदन महादेवी के काव्य की अंतर्वस्तु है और यही हमें इनके काव्य में देखने को मिलती है। जैसे एक इनकी पंक्तियां हैं दो कि मेरी मदिरा मधुवाली आकर सारी लुढ़का दी, हंसकर पीड़ा से मेरी भर दी छोटी जीवन की प्याली। तो ये इनका है वेदना भाव। इसके बाद अगला बात करें अगर वेदना भाव का एक एग्जाम्पल देख लें ये वाला कि मैं नीर भरी दुख की बदली, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। इसको देख लीजिएगा उदाहरण के तौर पर। उसके बाद रहस्य भावना जो अगली विशेषता है, अगला इनके काव्य का पहलू है, उस पर बात करें तो वो है रहस्य भावना।
छायावादी कवियों की और उनमें विशेषकर महादेवी की जब बात आती है तो उसमें रहस्यवाद अनिवार्य रूप से विद्यमान अपने को दिखाई देता है। महादेवी वर्मा की कविताओं में रहस्य अनुभूति की उपस्थिति का आकलन करें तो यह प्रमाणित होता है, हमें यह मिलता है कि वह सर्वत्र और प्रत्येक उपादान तथा प्रकृति व्यापार में एक विराट सत्ता के दर्शन करती हैं। अर्थात उनका जो लगाव है एक विराट सत्ता के प्रति है। वह उसके साथ तादाद में साक्षात्कार को व्याकुल रहती है, अर्थात उनसे मिलन को हमेशा व्याकुल रहती है। यहीं से उनके काव्य की, उनके काव्य में हमें रहस्यमयता देखने को मिलती है। जैसे उनका एक, उनकी पंक्तियां हैं कि प्रिय मुझे में खो गया अब दूत को किस ओर भेजूं। इस प्रकार ये इनकी रहस्य भावना है कि जो प्रिय है वो उन्हीं के अंदर है। या फिर एक और है, तुम मुझ में प्रिय फिर परिचय क्या। जैसे कुछ और पंक्तियां लें, ये वाला कि तुम मुझ में प्रिय फिर परिचय क्या, चित्रित तू मैं हूँ रेखाक्रम, मधुर राग तू मैं स्वर संगम। ये इनकी रहस्य भावना का प्रतीक है। ठीक है, ये उदाहरण उत्तर पुस्तिका में लिखा जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ें तो प्रणय भावना, अगली प्रवृत्ति जो है वो है प्रणय भावना। महादेवी वर्मा के काव्य में प्रेम, प्रेम एक मूल भाव के रूप में प्रकट हुआ है। उनका प्रेम अलौकिक तथा अशरीरी है। यह करुणा में, करुणा से परिपूर्ण है, पूरा भरा पूरा है। इसमें करुणा विशेष तौर पर विद्यमान है। अलौकिक दिव्य सत्ता के प्रति उनकी इस प्रणयानुभूति में जो हमें प्रेम दिखता है दाम्पत्य प्रेम है, और लौकिक स्पर्श का आभास भी हमें इसमें मिलता है। अलौकिक शक्ति से लौकिक दाम्पत्य का आभास हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे लौकिक स्पर्श इनके काव्य में विद्यमान है। महादेवी की कविता में व्यक्त प्रेम इसलिए भी विशिष्ट है क्योंकि यह एक स्त्री की लेखनी से किया गया स्त्री मनोभावों का चित्रण है। स्त्रियोचित लाज संकोच है इनके काव्य में, और अपने युग की नवजागृत नारी का अहम भी है कि इनको अपने काव्य में ये सारी चीज़ें इनके काव्य में देखने को मिलती हैं। जैसे वह बीरा की आग में तपती हैं तो संयोग की छां में से भी स्वयं को दूर नहीं रखना चाहती। बीरा भी है, संयोग भी है, सब कुछ इनके काव्य में हमें देखने को मिलता है। जैसे एक उदाहरण ले तो अंधेरों में झलता स्मित पराग, प्राणों में गूंजा नेह राग, सुख का बहता मलयज समीर, धुल धुल जाता या हिम दुराव, गा उठते चिरमूक भाव, आली सिहर सिहर उठता शरीर। तो इस प्रकार ये इनके काव्य में प्रणय भावना की अनुभूति का चित्रण रहा इनके काव्य में जो हमें देखने को विशेष तौर पर मिलता है। अगला जो इनकी जो अगली संवेदना है, अगली संवेदना का जो पहलू है वो है सौंदर्य चित्रण। महादेवी वर्मा के काव्य में हमें सौंदर्य चित्रण विशेष तौर पर विद्यमान मिलता है। जैसे महादेवी वर्मा ने सर्वत्र एक विराट सत्ता के दर्शन किए हैं। इसी अरूप पुरुष का दिव्य दिव्य सौंदर्य उन्हें आकृष्ट करता है। जो ये अरूप पुरुष है, जो उनका विराट पुरुष है, जिनसे उनका प्रेम है, वो इनके काव्य में हमें दृष्टिगत होता है और ये उसी के चिर सौंदर्य से प्रभावित होकर उसी का गुणगान करती हैं और उसी के सौंदर्य में लीन है, उसी में खोई हुई हैं और उसी का गुणगान कर रही हैं। यह सौंदर्य उन्हें प्रकृति से प्रत्येक उपकरण तथा उपमान को उठाकर अपने काव्य में रखने का साहस देता है और ये ऐसा करती हैं। इसीलिए प्रकृति की सुषमा का वर्णन उनके संदर्भ में एक प्रिय के सौंदर्य का वर्णन भी हमें देखने को मिलता है। जो उनका विराट सत्ता के प्रति प्रेम है वो इनके काव्य में परिलक्षित होता है। इसके उदाहरण की बात करें, इसकी एक पंक्तियां लें तो जैसे उड़ उड़ कर जो धूल करेगी मेघों का नभ में अभिषेक, अमिट रहेगी उसके अंचल में मेरी पीड़ा की लेख। तो ये रही इनके काव्य संवेदना के पहलू। अब इसके बाद बात करेंगे महादेवी वर्मा की प्रतीक योजना पर। तो महादेवी वर्मा, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त के अनुसार महादेवी वर्मा की अनुभूति आध्यात्मिक है पर अभिव्यक्ति लौकिक है। अनुभूति आध्यात्मिक है मतलब विचार आध्यात्मिक है, लेकिन जो अभिव्यक्ति है, जो प्रकट करती है वो लौकिक है। अर्थात लौकिक प्रतीक प्रतीकों के माध्यम से अलौकिक अनुभूति को व्यक्त किया है इन्होंने। प्रतीक लौकिक है और अनुभूति जो है इनकी अलौकिक है, उसको इन्होंने लौकिक प्रतीक लेकर अलौकिकता को व्यक्त किया है। ये इनकी प्रतीक योजना का विशेष गुण है। जैसे क्षितिज कारा तोड़ कर अब गा उठी उन्मुक्त आंधी, अब घटाओं में न सकती लाश तन्मय तड़ित बांधी। तो इस प्रकार ये इनकी प्रतीक योजना है। प्रतीक केवल प्रकृति चित्रण, रहस्य व्यंजना और प्रणय निवेदन की उद्देश्य पूर्ति के साधक नहीं बने हैं महादेवी वर्मा के काव्य में, अपितु उन्होंने समकालीन मुक्ति चेतना को भी स्वर देने की महत्ती भूमिका निभाई है। जैसे बांध लेंगे क्या तुझे या मोम के बंधन सजीले, पंथ की बाधा बनेंगे तितलियों के पर रंगीले, विश्व का क्रंदन भुला देगी मधुप की मधुर गुनगुन, क्या डुबो देंगे तुझे या फूल के दलोस गीले। तो यहाँ हम देखते हैं कि जो इनका प्रकृति चित्रण है ये मुक्ति की चेतना है, इसमें मुक्ति भाव है। और आगे बात करें इनके प्रमुख प्रतीकों पर, तो इन्होंने कहाँ कहाँ से प्रतीक लिए, इनकी प्रतीक योजना किस प्रकार रही उस पर देखते हैं। जैसे इनके प्राकृतिक प्रतीक जो हैं, जैसे सभी छायावादी कवियों ने समान जैसे सभी छायावादी कवियों ने किया, वैसे ही महादेवी वर्मा ने भी प्रकृति से अपने प्रतीक लिए हैं और इनका भी प्रकृति के प्रति अनन्य अनु, अनुराग रहा है, उसके प्रति लगाव रहा है। इस विषय पर अगर बात करें तो इनकी जो पंक्तियां मिलती हैं, जैसे चुभते ही तेरा अरुण बान इन कलक रश्मियों में यथा लेता हिलोर तम सिंधुगान, बुदबुद सेवा चलते अपार उसमें बिहगों के मधुर राग। इस प्रकार ये पंक्तियां प्राकृतिक पंक्तियां हैं जो प्रकृति से उठाई गई हैं, इसमें प्रकृति वर्णन ज़्यादा है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ें तो जो दूसरा प्रतीक है महादेवी वर्मा का वो है आध्यात्मिक प्रतीक। आध्यात्मिक प्रतीक कैसा है? महादेवी वर्मा की जीवन की जो दृष्टि है वो आध्यात्मिक रही। उन्होंने अपने काव्य में काव्य को सौंदर्य सज्जित करने के लिए प्रतीकों का चयन करते समय भी आध्यात्म का सहारा लिया है और इनमें जो है आध्यात्मिक प्रतीकों में रहस्यमयता का पुट भी अनायास आ जाता है, मतलब इसमें विद्यमान हो ही जाता है अगर ये नहीं चाहती हैं तब भी, क्योंकि इनकी जो प्रवृत्ति है, इनका जो आत्मबोध है वो आध्यात्मिक है। जैसे करुणामय को भाता है तम पर्दों के तम में आना, अर्थात करुणामय को जो इनकी विराट सत्ता है, अलौकिक सत्ता है जिससे इनका लगाव है, उसे तम के पर्दों में आना पसंद है, अर्थात अंधेरों में आना पसंद है। हे नभ की दीपावली, नभ की दीपावली अर्थात सितारों से अनुरोध कर रही हैं कि हे नभ की दीपावलियों तुम पल भर को बुझ जाना। जब प्रियतम आए, जब वो विराट सत्ता आए, तब तुम पल भर के लिए बुझ जाना, अर्थात तम कर देना, अंधेरा कर देना। तो इस प्रकार ये आध्यात्मिक चेतना, यहाँ आध्यात्मिक प्रतीक देखने को मिलता है। अगला प्रतीक बात करें तो सौंदर्य परक प्रतीकों का यूज प्रयोग जो है महादेवी वर्मा ने किया है। जैसे महादेवी वर्मा सौंदर्य की उद्भाविका है। अन्य छायावादी कवियों के समान महादेवी वर्मा ने सौंदर्य को अपने काव्य के काव्य में प्रधानता दी है। उन्होंने सौंदर्य के दर्शन के लिए जो प्रवृत्ति है उनके सौंदर्य दर्शन की, उसको देखते हैं। जैसे रजनी के श्याम कपोलों पर ढरकीले श्रम के कण, ये पंक्तियां जो हैं सौंदर्य परक पंक्तियां हैं। जैसे रजनी के श्याम कपोलों पर ढरकीले श्रम के कण। ऐसे अगली पंक्तियां देखें तो मिल जाता काले अंजन में संध्या को आंखों का राग। इस प्रकार ये पंक्तियां सौंदर्य परक पंक्तियां हैं जो हमें महादेवी वर्मा के काव्य में प्रतीक के रूप में उपस्थित देखने को मिलती हैं। जैसे यहाँ देखिए आंखों का राग, संध्या की आंखों का राग, तो आंखों का राग देखिए एक सौंदर्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगली प्रवृत्ति जो अगली प्रतीक योजना है, वेदना प्रधान प्रतीक योजना। वेदना प्रधान प्रतीकों की भी जो है काफ़ी ज़्यादा उपस्थिति है महादेवी वर्मा के काव्य में। वेदना को व्यक्त करने के लिए वह विभिन्न प्रतीकों के को माध्यम बनाती हैं। कभी वह विरह का जलजात जीवन उठा लेती हैं पंक्तियाँ, जैसे और कभी निर्भय दुख की बदली, निर्भय दुख की बदली का एग्जाम्पल आप उसमें लिख सकते हैं, जैसे मैं निर्भय दुख की बदली, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिटा आज चली। तो इस प्रकार यहाँ पे वेदना प्रधान प्रतीक भी उपस्थित होता है। और भावनात्मक प्रतीकों की बात करें तो भावनाओं का प्रत्यक्षीकरण अत्यंत सुंदर ढंग से महादेवी वर्मा के काव्य में उपस्थित होता है। भावनात्मक सौंदर्य के लिए कवित्री भावनात्मक प्रतीकों का प्रयोग करती हैं। जैसे गीत की विशेषता यही होती है कि उसमें किसी एक अनुभूति के लेकर चला जाए, और यह महादेवी वर्मा के काव्य में हमें देखने को मिलता है। और गीत के सौंदर्य और उसकी सफलता का रहस्य भी यही है, जो इनकी भावनात्मक प्रतीकात्मकता है। जैसे सब बुझे दीपक जला लूं, घिर रहा तम आज दीपक, रागनी अपनी जगा लूं। तो ये पंक्तियां यहाँ पर हम उपस्थित करा सकते हैं। इसके बाद महादेवी वर्मा के प्रिय प्रतीकों की बात करें तो इसमें महादेवी वर्मा जी ने जिन प्रिय प्रतीकों का प्रयोग किया उसमें दीपक, यात्री, कमल, शूल और झंझा, दर्पण आदि इनके प्रिय प्रतीक रहे, जिनका प्रयोग महादेवी वर्मा ने अपने काव्य में विशेष तौर पर किया है। हमें बार बार इनकी कविताओं में देखने को मिलते हैं। इसके बाद कुल मिलाकर आप चाहे प्रतीक योजना तैयार कर लें, चाहे संवेदना का पहलू, ये तैयार रहेगा, एक भी टॉपिक तैयार रहेगा तो अगर प्रतीक योजना पे भी आता है तब भी आप लिख पाएंगे और संवेदना के पहलू पर आता है तब भी आप लिख पाएंगे, क्योंकि चीज़ें सेम ही हैं, लगभग समानता है दोनों में। ठीक है, आगे बात करते हैं सुमित्रा नंदन पंत के बारे में। सुमित्रा नंदन पंत की काव्य विशेषताओं पर चर्चा करेंगे कि इनके काव्य की क्या विशेषताएं रही हैं, ये हमारी चर्चा का विषय होगा। तो सबसे पहली काव्यगत विशेषता इनकी है वह है प्रकृति चित्रण। पंत का प्रकृति के प्रति अपार लगाव रहा है, क्योंकि इनका जन्म ही प्रकृति के मध्य हुआ और इन्हें प्रकृति के सुकुमार कवि के नाम से जाना जाता है। इन्हें प्रकृति का सुकुमार कवि की उपाधि दी गई है। छायावाद के अन्य कवियों से भिन्न पंत का प्रकृति प्रेम एक ठोसगत ठोसगत वस्तुगत सच्चाई पर आधारित है। क्योंकि क्यों? क्योंकि जो प्राकृतिक परिवेश पंत को मिला वह किसी अन्य छायावादी कवि को नहीं मिला। क्योंकि पंत ने स्वयं लिखा है कि कविता की प्रेरणा मुझे सबसे पहले प्रकृति निरीक्षण से मिली। ठीक है, क्योंकि इनका जन्म उत्तराखंड में हुआ था तो वहाँ जो है पहाड़ी था, मूलतः वहाँ पे प्रकृति, प्राकृतिक चित्रण ज़्यादा कर, प्राकृतिक चीज़ें ज़्यादा थी, तो उसका चित्रण इन्होंने अपने काव्य में किया है। पंत ने लिखा है कि कविता की प्रेरणा मुझे सबसे पहले प्रकृति निरीक्षण से मिली, जिसका श्रेय मेरी जन्मभूमि कूर्मांचल प्रदेश को।
इनकी रचना बीड़ा में प्रकृति प्रेम उद्धृत हुआ है। वे अपने आरंभिक जीवन में प्रकृति सौंदर्य से इतने अधिक अभिभूत थे कि उन्हें नारी सौंदर्य के आकर्षण को भी इसके सम्मुख शून्य माना है, उसे न्यून माना है, उसे समाप्त प्राय माना है। जैसे उदाहरण देखिए, इनकी पंक्तियां हैं बीड़ा काव्य संग्रह से कि छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन। आगे बात करते हैं, प्रथम रश्मि की एक कविता है इनकी। प्रथम रश्मि का आना रंगीन, तूने कैसे पहचाना, कहाँ कहाँ हे बाल विहंगिन, पाया तूने यह बाना। यहाँ भी प्रकृति चित्रण उपस्थित है और छायावाद के अन्य कवियों से या अन्य किसी भी शाखा के कवियों से तुलना करें तो इनमें प्राकृतिक चित्रण ज्यादा मिलता है पंत जी की कविताओं में। नारी सौंदर्य की बात करें, अगली काव्यगत विशेषता नारी सौंदर्य, इस पर बात करें तो पल्लविनी संग्रह में संग्रहित ग्रंथ नारी रूप तथा आंसू आदि कविताएं उनकी नारी विषय प्रवृत्ति के ज्वलंत उदाहरण हैं। ठीक है, जयशंकर प्रसाद का काव्य भी आंसू है और इन्होंने भी अपनी कविता लिखी है आंसू शीर्षक से, पंत जी ने भी। इसका एक उदाहरण है, जैसे वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, उमर कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता। अर्थात वियोग के बाद की स्थिति है कि जब वियोगी होगा तभी उसके अंदर जो भाव उत्पन्न हुए होंगे उसी से कविता बनी होगी और वही जो है बह निकली होगी। आगे स्वर्ण किरण का एक उदाहरण लेते हैं कि यहाँ तक आते आते इनका जो प्रेम है उसकी जो प्रवृत्ति थी वो बदल चुकी थी, उसका जो ढांचा था वो बदल चुका था। जैसे देह नहीं है परिधि प्रणय की, प्रणय दिव्य है मुक्ति हृदय की। कल्पना की गहनता, अगली काव्य प्रवृत्ति है पंत जी की, कल्पना की गहनता। प्रकृति के प्रति गहन आकर्षण के साथ कल्पना की गहना गहनता भी पंत के काव्य में विद्यमान है, हमें देखने को मिलती है। इस स्वच्छंद कल्पना ने जहां छायावादी काव्य को स्वप्नजीवी बनाया, वहीं स्थूल वस्तुओं की घटनाओं से परे जाकर उनके अनेक संभावित रूपों का निरूपण भी किया। जैसे बादल कविता से एक, एक पंक्तियां, एक दो पंक्तियां उठाते हैं कि सुरपति के हम ही हैं अनुचर, सुरपति के हम ही हैं अनुचर, जगत प्राण के भी सहचर, मेघदूत की सजल कल्पना, चातक के चिर जीवन धर। आगे बात करते हैं प्रयोगवादी चेतना, क्योंकि पंत ने, पंत ऐसे कवि हैं जो छायावाद में भी लिखे हैं, प्रयोगवाद में भी लिखे हैं, तो इनकी प्रयोगवादी चेतना भी इनके काव्य में है। जैसे पंत के काव्य युगांत से, जो कि 1936 में प्रकाशित हुआ था, युगांत के प्रकाशन से ही छायावाद का अंत माना जाता है।
और नए युग में जीवन की वास्तविकता ने, जो कि नया युग आया था, उसमें क्या था, जीवन की वास्तविकता ने हमारे विश्वासों व हमारी रूढ़ियों को हिला देने वाला रूप धारण कर लिया था। अतः इस युग की कविता का सपनों में पलना संभव नहीं था। जैसे कि हम छायावाद में देखते हैं, कल्पना, कल्पना के आधार पर कविता की जा रही, तो ऐसा यहाँ संभव नहीं था। यहाँ यथार्थ, यथार्थ का जो रूप हो गया था वो हमारी जो कल्पनाएं थी उसको हिला दिया था, उसकी जो जड़ें थी उसको हिला दिया था, जो हमारा अतीत था, जो हमारा आधार था उसको ही हिला दिया था। जैसे युगांत का एक उदाहरण देखते हैं। द्रुत झरो जगत में जीर्ण पत्र, हे शस्त्रस्त ध्वस्त हे शुष्क जीर्ण। द्रुत झरो जगत में जीर्ण पत्र, हे सत्रस्त ध्वस्त हे शुष्क शीर्ण, हिमताप पीत मधुवान भीत, तुम बीव तुम बीत राग जड़ पुराचीन। ये प्रगतिवादी चेतना है। यहाँ पर भाषा इनकी वैसी ही है, संस्कृत निष्ठ देख रहे हैं, एकदम तत्सम शब्दों का प्रयोग है। आध्यात्मिक चेतना अगली काव्य प्रवृत्ति है, अगली काव्य विशेषता है आध्यात्मिक चेतना। महर्षि अरविंद के दर्शन से प्रभावित आध्यात्मिकता पंत जी की रही है। विशेषता महर्षि अरविंद के दर्शन से प्रभावित है। इसमें बौद्धिकता और आध्यात्मिकता को ब्रह्म के दो अंग स्वीकार किए गए हैं इस दर्शन में। इन दोनों को बौद्धिक, बौद्धिकता और आध्यात्मिकता को ब्रह्म के दो अंग स्वीकार कर दोनों के बीच समुचित समन्वय को मानव कल्याण के लिए आवश्यक सिद्ध किया गया है। इसमें युगांत की ये दो पंक्तियां देखते हैं। आत्मवाद पर हंसते हो भौतिकता का रटनाम, मानवता की मूर्ति गढ़ोगे क्या संवार कर चाम। सामाजिक चेतना अगली प्रवृत्ति, इस पर बात करें। स्वर्ण काव्य में सामाजिक समस्याओं पर गहन विचार किया गया है। इनका पंत जी का काव्य है स्वर्ण काव्य। इसमें कुछ कविताएं प्रकाशित हुई जिसमें इस पर सामाजिक चेतना पर इन्होंने विशेष ध्यान दिया और विशेष तौर पर नारी पर, स्त्रियों की दशा पर विशेष ध्यान दिया। जैसे पंक्तियां इनकी देखते हैं। क्रूर लुटेरे हत्यारे कर गए बहू को नीच कलंकित, फूटा करम धर्म भी लूटा, शीश हिला रोते सब परिजन। ग्राम्य चेतना विशेष तौर पर इनके काव्य में हमें देखने को मिलती है। जितने भारतीय हैं उससे उतने ही ग्रामीण भी हैं। जितने भारतीय हैं पंत जी उतने ही ज्यादा, उतने ही अधिक ग्रामीण भी हैं। इनकी पंक्तियां हैं, खेतों में फैला है श्यामल, धूल भरा फैला है श्यामल, खेतों में फैला है श्यामल, धूल भरा फैला है श्यामल, गंगा यमुना में आंसू जल, मिट्टी की प्रतिमा उदासनी, भारत माता ग्रामवासिनी, भारत माता ग्रामवासिनी। ये इनकी ग्राम्य चेतना का प्रतीक है।
कि इनके काव्य में ग्राम्य चेतना भी विद्यमान रही है। तो ये रही पंत जी की काव्य विशेषताएं। महादेवी वर्मा के काव्य की प्रतीक योजना पर चर्चा हुई। महादेवी वर्मा के काव्य की मूल संवेदना यानी कि उनके भी काव्य की विशेषताओं पर चर्चा हुई। इसके बाद अगर आप चाहें तो दिनकर की राष्ट्र चेतना तैयार कर सकते हैं। अगर दिनकर से पूछेगा तो राष्ट्र चेतना ही पूछता है विशेष तौर पर। इसका इस पे बताना अलग से ज़रूरी नहीं है। इसको आप राष्ट्रीय चेतना वाला वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दिला दूंगा। MHD 6 का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला वीडियो उसमें मैंने राष्ट्रीय चेतना पर बताया हुआ है अच्छे से, उतना आप कर लेंगे, राष्ट्रीय चेतना पर दिनकर की लिख पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।